हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग बार-बार पूछ रहे हैं कि 40% के नियम में क्या चेंज किया गया है, तो केवल चेंज इतना हुआ है कि पहले क्या होता था, जैसे पेपर वन है, पेपर टू है, दो पेपर हुए तो दोनों में 40-40% अलग-अलग भी लाने होते थे और पूरे पेपर का मिला करके भी 40% लाने होते थे। लेकिन अब सरकार ने क्या किया है कि पेपर वन और पेपर टू दोनों के जोड़ करके आपको 40% लाने हैं। यानी जो पहले अलग-अलग पेपर में 40-40% का रूल था, अब वो नहीं है। इतना सा ही चेंज हुआ है और कोई चेंज नहीं है। सिलेबस में क्या चेंज किया गया है वो भी आपको पहले ही बता दिया गया है। ठीक है, तो बहुत-बहुत धन्यवाद। ये कैसी जानकारी लगी आप लोगों को, प्लीज कमेंट करके बताइएगा।